नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल Dev Cricket में। IPL 2022 के एलिमिनेटर के मुकाबले के लिए घोषित हुई LucknowsuperGents और RoyalChallengersBengaluru की टीम की फाइनल प्लेइंग इलेवन। दोनों टीमों में हुए कई बड़े बदलाव। एलिमिनेटर के मुकाबले के लिए LucknowsuperGents की टीम में KL Rahul ने अपनी टीम में कई बड़े बदलाव किए हैं, तो वहीं पर RoyalChallengersBengaluru की टीम में भी Faf Du Plessis ने अपनी खतरनाक खिलाड़ियों को शामिल किया, यानी कि इस टीम में भी कई बड़े बदलाव हुए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार क्या होने वाली है दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन, किन खतरनाक खिलाड़ियों के साथ ये टीमें मैदान पर उतरने वाली है। साथ ही हम जानेंगे कि एलिमिनेटर के इस मुकाबले में कौन सी टीम का पलड़ा भारी रहने वाला है, यानी कि इस मुकाबले की प्रेडिक्शन भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही ये हम ये भी जानेंगे कि यह मुकाबला कब खेला जाएगा, कितनी बजे खेला जाएगा, इस मुकाबले का लाइव प्रसारण कहां पर होने वाला है, इस मुकाबले से जुड़ी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के अंत तक। और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आईपीएल से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। और साथ ही साथ अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम एलिमिनेटर के मुकाबले को जीतकर क्वालिफाइड टू खेलने के लिए पहुंचे तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। हमने इस वीडियो का लाइक टारगेट रखा है मात्र सौ लाइक, तो उम्मीद है दोस्तों आप जल्द इस लाइक टारगेट को पूरा करेंगे। तो दोस्तों, हम बात करें एलिमिनेटर के इस मुकाबले की, तो यह मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मुकाबले की शुरुआत 25 मई को भारतीय समयानुसार शाम को सात बजकर तीस मिनट पर शुरू होगी। साथ ही इस मुकाबले का लाइव प्रसारण आप टेलीविजन में स्टार स्पोर्ट और मोबाइल में डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख पाएंगे। वहीं दोस्तों, हम बात करें यहाँ पर LucknowsuperGents और RoyalChallengersBengaluru की टीम की, तो LucknowsuperGents की टीम जहाँ अठारह पॉइंटों के साथ एलिमिनेटर के इस मुकाबले में पहुंची है, यानी कि प्लेऑफ में एलिमिनेटर का मुकाबला खेलने के लिए अठारह पॉइंटों के साथ पहुंच रही है। वहीं पर RoyalChallengersBengaluru की टीम सोलह पॉइंटों के साथ LucknowsuperGents के खिलाफ एलिमिनेटर का मुकाबला खेलने वाली है। हम बात करें पिछले मुकाबले की, तो दोनों टीमों के पिछले मुकाबलों में RoyalChallengersBengaluru की टीम ने LucknowsuperGents की टीम को अठारह रनों से हराकर RoyalChallengersBengaluru की टीम ने ऐतिहासिक जीत दर्ज करी। तो इतनी तो यहाँ पर LucknowsuperGents की टीम अपनी इसी हार का बदला यहाँ पर एलिमिनेटर के मुकाबले में लेकर क्वालिफायर टू में पहुंच सकती है। तो दोस्तों, हम बात करें यहाँ पर उन खिलाड़ियों के बारे में जो कि इस मुकाबले में कमाल कर सकते हैं, तो LucknowsuperGents की टीम की हम बात करें तो इस टीम की बल्लेबाजी में अच्छा खासा दमखम दिखाए। इस टीम के पास लंबी बैटिंग लाइन होने की वजह से इस टीम ने शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाए हैं। हम बात करें इस टीम के बल्लेबाजों की, तो बल्लेबाजों के तौर पर इस टीम की तरफ से KL Rahul और क्विंटन डिकॉक ने शानदार पारियां खेली है। पिछले मुकाबले में क्विंटन डिकॉक ने भी एक सौ चालीस रनों की शानदार पारी खेली थी, तो वहीं पर KL Rahul ने भी पिछले मुकाबले में दो शतक की पारी खेली थी, यानी कि दोनों खिलाड़ियों ने पाँच सौ से ज़्यादा रन अब तक बना लिए हैं और टीम को शानदार शुरुआत दी है। वहीं पर मार्को स्टोइनिस भी टीम के लिए कमाल का परफॉर्मेंस करते आए हैं। इसके अलावा इस टीम की तरफ से बल्लेबाजी में अच्छा खासा दमखम दिखाया है। जेसन होल्डर, दीपक हुड्डा, आयुष बदोनी ने कमाल की बल्लेबाजी करी है। वहीं पर गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजों में शानदार पारी खेल रहे हैं अब तक मोहसिन खान जो शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा रहे हैं। वहीं पर मोहसिन खान ने अब तक कमाल की गेंदबाजी करते हुए लगभग सभी मुकाबलों को मोहसिन खान ने शानदार तरीके से जीता है, यानी कि इन्होंने कमाल का गेंदबाज साबित हुए। वहीं पर इसके अलावा गेंदबाजी में आवेश खान और रवि बिश्नोई ने भी शानदार परफॉर्मेंस किया है। वहीं दूसरी तरफ हम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम की बात करें तो इस टीम की तरफ से भी बल्लेबाजी और गेंदबाजी में अच्छा खासा दमखम दिखा है। यहाँ पर इस टीम के गेंदबाजों ने अब तक शानदार पारियां खेली है। बल्लेबाजी में इस टीम की तरफ से Faf Du Plessis और ViratKohli ने शानदार पारी खेली है। ViratKohli भी अपनी अच्छी फॉर्म में उतर चुके हैं। इन्होंने अपने पिछले मुकाबले में चौपन गेंदों पर तिहत्तर रनों की शानदार पारी खेली। वहीं पर Faf Du Plessis ने भी पिछले मुकाबले में चौवालीस रन बनाकर इस मुकाबले को अपने नाम पर किया था, यानी कि पिछले मुकाबले में शानदार जीत दर्ज करी थी। हम बात करें इस टीम के गेंदबाजों की तो गेंदबाजों में इस टीम की तरफ से हर्षद पटेल जो चोटिल हो चुके हैं, अब वो अच्छी फॉर्म में उतर चुके हैं। वहीं पर इसके अलावा वानिंदु हसरंगा और जेसन होल्डर ने अब तक कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखाया है। वहीं पर ग्लेन मैक्सवेल भी अब तक टीम के लिए कमाल की गेंदबाजी करते आए हैं। वहीं पर इसके अलावा गेंदबाजी में सिद्धार्थ कौर ने भी कमाल किया है। तो बल्लेबाजी में इस टीम की तरफ से Dinesh Karthik, Mahipal Lomror, Rajat Patidar, Faf Du Plessis और ViratKohli ने कमाल की गेंदबाजी करी है। यानी कि इस टीम के पास भी कई ऐसे बड़े नाम शामिल है जो इस मुकाबले में कमाल कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अब हम बात करें यहाँ पर दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन की, आखिरकार किस प्लेइंग इलेवन के साथ ये टीमें मैदान पर उतरने वाली है। तो यहाँ पर Lucknowsupergents की टीम की प्लेइंग इलेवन की हम बात करें तो इस टीम की ओपनिंग करेंगे एक बार फिर KlRahul के साथ क्विंटन डिकॉक। वहीं पर इस टीम की तरफ से एलिमिनेटर के मुकाबले में नंबर तीन पर दीपक हुड्डा उतरेंगे, नंबर चार पर एवन लुइस, नंबर पाँच पर मनन बोहरा उतरने वाले हैं। वहीं नंबर छः पर मैं मार्को स्टोइनिस खेलते हुए दिखेंगे, नंबर सात पर जेसन होल्डर उतरेंगे, नंबर आठ पर कृष्णप्पा गौतम तो नंबर नौ पर मोहसिन खान उतरने वाले हैं। वहीं नंबर दस पर आवेश खान उतरेंगे तो नंबर ग्यारह पर इस टीम की तरफ से हमें रवि बिश्नोई खेलते हुए दिखेंगे। वहीं दूसरी तरफ हम यहाँ पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम की बात करें तो इस टीम की ओपनिंग करेंगे एक बार फिर ViratKohli के साथ Faf Du Plessis जो कमाल का परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। वहीं नंबर तीन पर रजत पाटीदार उतरेंगे, नंबर चार पर दिनेश कार्तिक तो नंबर पाँच पर ऑलराउंडर खिलाड़ी के तौर पर ग्लेन मैक्सवेल उतरेंगे। वहीं नंबर छः पर महिपाल लोमरोर तो नंबर सात पर शाहबाज अहमद, वहीं नंबर आठ पर हमें पर्पल कैप की रेस में शानदार परफॉर्मेंस करने वाले खिलाड़ी यानी कि वनिंदु हसरंगा उतरेंगे। तो नंबर नौ पर चोटिल हो चुके थे हर्षद पटेल जो अब तक शानदार फॉर्म में उतर चुके हैं और ये चोटिल भी इनकी होने की वजह से पिछले मुकाबले में खेल नहीं पाए थे, लेकिन ये एलिमिनेटर के मुकाबले में खेलते हुए दिखेंगे। वहीं नंबर दस पर सिद्धार्थ कौर तो नंबर ग्यारह पर जोश हेजलवुड हमें इस टीम की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। यानी कि ये टीमें काफ़ी शानदार फॉर्म में दिख रही है। हम बात करें इस मुकाबले की प्रेडिक्शन की तो यहाँ पर एक बार फिर पलड़ा भारी रह सकता है Lucknowsupergents की टीम का।
क्योंकि ये टीम शानदार फॉर्म में उतरी है और RoyalChallengerBengaluru की टीम ने भले ही पिछले मुकाबले में लखनऊसुपरजायंट्स की टीम को हरा दिया था, लेकिन इस मुकाबले में लखनऊसुपरजायंट्स की टीम अपनी इस हार का बदला ले सकती है। तो दोस्तों, आपके हिसाब से कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत सकती है? आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।